मैं इस वक्त थीद इलाके में खड़ा हूं थीद हारवन डिस्टिक सरीन नगर में खड़ा हूं और आज रेट है 23rd of April 2022 यहां पर यह काम चल रहा है यहां पर यह टावर बना रहे हैं ट्रानस्पिशन लाइन के लिए उसके लिए टावर बना रहे हैं अफसोस की बात यह है कि यह के लिए जो लैंड है उसको अक्वार नहीं किया यह अफ्र द एक्वार बना रहे हैं यह जो माले की जमीन का है बश्यर आमसाब है वो बोल रहे हैं कि ना उनको कोई सक्ष्ण 11 की नोटिफिकेशन निकली है अगर निकलि नहीं मिली है न उनको पेमेंट फॉर डला इनके पेड उखाड़े गया अब देख सकते हैं यहां पर चरी के पेड थे यहां पर काम चल रहा है देखेए टौवर पर काम चाहँ थोड़ा अगर आगे आएंगे देख सक मिला है section 11 के नहीं निकलिए अगर निकलिए तुमको पता नहीं है प्रिम्नरी सर्वे नहीं हुआ section 12 के अंडर payment of damage नहीं मिला है hearing of objection section 15 उसका नहीं हुआ है और जो सबसे बड़ी बात है publication of declaration section 19 of right to fair compensation act right to fair compensation act का जो section 19 है वो नोटिफिकेशन में निकली नहीं है payment नहीं हुए है पहले तो अवार्ड बनाना था अवार्ड बनने के बाद इनको पेमेट जादी एकांट में 80 परसंट देन आउनी जे कुड़ा साटिट दवर्क अगर यह कानून लागू हुआ है मैं पूछना चाहूंगा जहांकि एड्मिस्ट्रेशन से कलेक्टर लैंड एक्विशेशन के पी डी डी के हैं या डिस्ट्रिक एड्मिस्ट्रेशन के जो आपने हमारे क्या बोलते डी सी स्री नगर है मैं उसे गुजारिश करूंगा कि वह इसका नोटिस ले कि कैसे आप लाग को एप्लाइ करने के बगैर ही किसी जमीन में गुशते हैं वहां टावर पे काम चालू करते हैं कोई पेमिट देते नहीं है मैं चाहूंगा इसका प्रोब होना चाह झालू करते हैं